वादी कश्मीर की जमीन एक बार फिर गैर कश्मीरी सरकारी मुलाजिम के खून से हुई लाल कश्मीर धाटी के कुलगाम जिला के च्वाल ग्राम की सरकारी टीचर जो की जिला सांबा जमू की रहने वाली हैं रजनी बाला उनकी आतंकियों द्वारा निर्मम हत्या की दी इसके बाद इलाके में माहोल खराब होना शुरू हो गया पुलिस का कहना है कि अतंकियों ने रजनी बाला को इसलिए टारगेट किया कि वह अलपसंख्यक हैं और उनको टारगेट करने से बाकी अलपसंख्यक कश्मीर घाटी छोड़ कर भाग जाएंगे बहुर तलब है कि कुलगाम जिला एक ऐसा जिला है जहां जम्मू के कैई अलपसंख्यक काफी तादाद में रहते हैं रजनी बाला की मौत के बाद आज उनके सहकर्मी और अन्य गैर कश्मीरी सरकारी मुलाजम सड़कों पर उतराए और उनने परदर्शन करना शुरू कर दिया और सरकार से मांग की कि पियम पैकेज के तहरत सरकारी मुलाजमों को जो कश्रीन घाटी में नोकरी मिली है या तो उन्हें यहां से ट्रांस्फर किया जाए या तो नहें सरक्षित अलाकों में लिए जाया जाए इस बीच कश्मी के भिन जिलो में परदर्शन तेज हो गए है और अलप संख्यक सरकारी मुलाजिम सरकार के खिलाफ सड़कों पर उतर कर जोरदार परदर्शन कर रहे हैं जहां उन्हें सड़कें भी ब्लॉक कर दी और सरकार से सीधी मांग कर रहे हैं या तो उन्हें कराबा नहीं बनेगा नहीं चलेगा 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 नहीं चलेग झाल झाल